राधे राधे, हरे कृष्णा, कैसे हो आप सभी लोग? आशा करती हूँ आप सभी परम मंगल में हो गए, स्वस्थ हो गए, अच्छे हो गए। सर्वप्रथम आप सभी को अजा एकादशी की अनंत और अनंत शुभकामनाएं। इतने सारे मैसेज, दीदी अजा एकादशी कब है, अजा एकादशी कब है? तो आज मैं आपका ये डाउट क्लियर करने वाली हूँ कि अजा एकादशी कब है। पहले मैंने पंचांग देखा तो पंचांग देख के मैंने डेट नोट कर ली है, टाइम नोट कर लिया है कि अजा एकादशी का जो प्रारंभ हो रहा है वो कब हो रहा है। अजा एकादशी जो है वो 9 सितंबर को रात को नौ बज के सत्रह मिनट पे प्रारंभ हो रही है। याद रखिए कि 9 सितंबर मतलब आज नौ बज के सत्रह मिनट पे प्रारंभ हो जाएगी। और अजा एकादशी का जो विश्राम होएगा वो होएगा 10 सितंबर को रात्रि को साढ़े नौ बजे, अर्थात पूरे 24 घंटे के आसपास की एकादशी आपको मिल रही है। अब एकादशी का व्रत 10 तारीख को रखा जाएगा या 11 तारीख को रखा जाएगा, बड़ी सारी कंफ्यूजन है। तो देखिए, जो एकादशी का व्रत रखा जाएगा, नो डाउट एकादशी तो 10 तारीख की है, क्योंकि उदय तिथि के अनुसार आपको एकादशी मिल रही है। एकादशी तो 10 तारीख की ही है, लेकिन व्रत जो है वो 11 तारीख को रखा जाएगा। वो मैं बता देती हूँ क्यों रखा जाएगा, कैसे रखा जाएगा। आप चाहो तो दोनों भी रख सकते हो। पूरा प्रोसीजर आज मैं आपको बताने वाली हूँ। पूरे साल भर में ऐसी 8 महाद्वादशी आती हैं जिनका व्रत रखने से हमको 1000 एकादशी का व्रत रखने का फल प्राप्त होता है। तो वही 8 द्वादशी में से एक द्वादशी इस बार भी है जो कि 11 तारीख को है। ठीक है, जब भी पूर्णमासी या फिर अमावस्या पे दो चांद, पूर्णमासी या अमावस्या पे दो सूर्य उदय, दो सूर्य उदय की पूर्णमासी या अमावस्या पड़ती है, तब उस पक्ष में पड़ने वाली जो द्वादशी होती है उसको महाद्वादशी की संज्ञा दी जाती है। ठीक है, तो इसलिए नो डाउट कि एकादशी का व्रत तो 10 को ही है, एकादशी जो है वो 10 को भी है। अगर आप 10 तारीख की एकादशी का व्रत रखते हैं, ध्यान से समझिए, अगर आप 10 तारीख की एकादशी का व्रत रख रहे हैं तो आपको एक एकादशी के व्रत रखने का फल प्राप्त हो रहा है। बांके बिहारी जी के मंदिर और खाटू श्याम में 10 तारीख की ही एकादशी बनाई जा रही है। लेकिन अगर आप महाद्वादशी का व्रत रखते हो तो आपको 1000 एकादशी का व्रत रखने का फल प्राप्त हो रहा है, जो कि 11 तारीख को। ठीक है, इस्कॉन टेम्पल में, चैतन्य गौड़ संप्रदाय में, वृंदावन में और चैतन्य गौड़ संप्रदाय, ये सब लोग, राधा रमन में ये सब लोग 11 तारीख को एकादशी महाद्वादशी का व्रत रखने जा रहे हैं। तो आपका ये पूरा संशय खत्म हो गया कि एकादशी 10 तारीख की है, ग्यारह ग्यारह तारीख की। अब आप पूछोगे दीदी आप क्या कर रही हो? देखिए, मैं कोशिश करूंगी कि दोनों दिन व्रत रखूं, दोनों दिन। आप दोनों दिन भी व्रत रख सकते हो, एकादशी पे भी रखिए और महाद्वादशी पर भी रखना है। क्या दोनों दिन व्रत रखा जा सकता है? जी हाँ, बिल्कुल दोनों दिन व्रत रखा जाता है। दसवीं तिथि के जो नियम होंगे, अगर आप कल व्रत रख रहे हो तो फिर आज फॉलो कीजिए। अगर आप परसों व्रत रख रहे हो, अर्थात अगर आप 10 तारीख को व्रत रख रहे हो तो 9 तारीख को दसवीं तिथि का नियम फॉलो करने हैं। अगर 11 तारीख को व्रत रख रहे हो तो 10 तारीख को दसवीं तिथि के नियम फॉलो करने हैं।
दसवीं तिथि के नियम क्या होते हैं? दसवीं तिथि के नियम ये होते हैं कि एकादशी वाले दिन और दसवीं तिथि वाले दिन, द्वादशी वाले दिन, इन तीनों दिन आपको संपूर्णतः ब्रह्मचर्य का पालन करना पड़ता है। ठीक है, किसी भी तरह की काम वासना क्रीड़ा को अंजाम नहीं देना होता। दूसरी बात, इन तीनों दिन, दसवीं तिथि वाले दिन, एकादशी वाले दिन और साथ ही के साथ द्वादशी वाले दिन, तीनों दिन पृथ्वी शयन करना होता है, ज़मीन पर ही सोना होता है। इन तीनों दिन आपको लहसुन प्याज का उपयोग नहीं करना होता। देख लीजिए, वैसे तो एकादशी पे लहसुन प्याज का उपयोग नहीं होता, लेकिन दसवीं तिथि पे भी आप जो सुबह भोजन करेंगे उसमें लहसुन प्याज का उपयोग नहीं होगा, और द्वादशी तिथि पे आप जो शाम को भोजन करते हैं उस पे भी लहसुन प्याज का उपयोग नहीं होता है। एकादशी वाले दिन आपको सुबह सुबह ब्रह्म मुहूर्त में उठना होता है। ब्रह्म मुहूर्त का जो टाइम होता है वो सूर्य उदय से डेढ़ घंटे पहले का समय होता है। उस टाइम पे अमृत बेला बोला जाता है उस टाइम को, क्योंकि उस टाइम पे भगवान शिव भी स्वयं सूर्य भगवान को जब उस टाइम पे ब्रह्मांड से अमृत की किरणें बरस रही होती हैं, इसलिए उसको अमृत बोला जाता है। भगवान शिव के शीश पे विराजमान है चंद्रमा, और चंद्रमा के हाथ में अमृत का कलश है। भगवान शिव चंद्रमा से रोज अमृत का कलश लेके इस सूर्य भगवान को अर्घ देते हैं और वही अमृत स्वरूप हम सभी लोगों की ज़िंदगी में उतरता है अगर हम ब्रह्म मुहूर्त में उठते हैं। ब्रह्म मुहूर्त में उठने के बाद सबसे पहले अपने दोनों हाथों को देखना है और दोनों हाथों को देखने के बाद एकादशी का दिन है, बांके बिहारी जी, लड्डू गोपाल सभी को याद करते हुए अखंड जोत भी आपके घर पे जल रही होगी। मेरे घर पे तो देखो जल रही है, जो मैंने बोला था छठी तक अखंड जोत जलनी चाहिए, वही अखंड जोत मेरे घर पर अभी भी जल रही है और वो छठी तक जलेगी। मैं आपको एक वीडियो और बनाऊँगी जिसमें मैं आपको बताऊँगी कृष्ण जी की छठी कब है और छठी पर आपको किन किन नियमों का पालन करना है ये भी बताऊँगी। सुबह सुबह ब्रह्म अपने हाथों को देखने के बाद अपना सीधा पैर ज़मीन पर रखिए, धरती धरती माता को स्पर्श कीजिए, क्योंकि धरती माता को धरा बोला जाता है, अर्थात वो पूरे दिन हमारा भार धरती है, इसलिए धरती माता को प्रणाम कीजिए। उसके तत्पश्चात एक गिलास में पानी लीजिए और घर का मुख्य द्वार खोल के एक गिलास का पानी, अगर फ्लैट एरिया में रहते हो तो राइट लेफ़्ट डाल दीजिए। ये कार्य बिना नहाए करना है, ठीक है ना। और अगर आप ऐसे एरिया में रहते हो यहाँ पे फ्लैट्स नहीं है, घर है, तो फिर एक बाल्टी पानी बाहर डाल दीजिए और दरवाजे को खुला रखिए, ठीक है। उसके तत्पश्चात आपको उसके तत्पश्चात आपको शौच आदि से निर्वृत होने जाना है। इस बात का ध्यान रखना है कि मैं हमेशा कहती हूँ मोशन ज़रूर जाना होता है, क्योंकि आंतरिक शुद्धि भी बहुत ज़रूरी होती है। उसके बाद मुख की शुद्धि करनी है। मुख की शुद्धि के लिए अंजलि में बारह बार पानी भर के कुल्ला करना होता है, ये होती है आपकी मुख की शुद्धि। फिर आपको स्नान करना होता है, लेकिन एकादशी वाले दिन कभी भी आपको खाली पानी से स्नान नहीं करना होता। एकादशी वाले दिन पानी में कुछ ना कुछ डालकर ही स्नान करना होता है। फॉर एग्ज़ाम्पल, आप एकादशी वाले दिन सप्त नदियों में से किसी भी नदी का जल है वो नदी का जल डाल के स्नान कीजिए। आप एकादशी वाले दिन हल्दी डाल के स्नान करने से आपका जो बृहस्पति होता है वो बहुत ज़्यादा स्ट्रांग हो जाता है।
Ekadashi वाले दिन आंवला डाल के स्नान करने से आंवला जो है, आंवला में विष्णु भगवान का वास माना जाता है। आंवले के पेड़ में भी विष्णु भगवान और लक्ष्मी माता का वास माना जाता है। तो आंवले का पानी से स्नान करने से गंगा नदी में स्नान करने का फल प्राप्त होता है। दूध डाल के भी स्नान कर सकते हो। तो मतलब कोई भी एक चीज आपको डाल के स्नान करने है। काले, नीले, भूरे रंग के कपड़ों का त्याग करना होता है। पीले रंग के कपड़ों को प्रधानता देनी चाहिए। नहाने के बाद पीले रंग के कपड़े पहनिए और उसके बाद अपने पूरे घर में गंगा जल छिड़किए। गंगा जल ना हो तो कोई भी नदी का जल है वो छिड़क सकते हैं, या फिर अगर कोई भी नदी का जल नहीं है तो फिर आप हल्दी वाला पानी भी अपने घर में छिड़क सकते हैं। घर के मुख्य द्वार पे हर Ekadashi पे घर के मुख्य द्वार पे स्वास्तिक अवश्य बनाया जाता है। स्वास्तिक बनाने के लिए हल्दी का उपयोग जरूर और जरूर कीजिए। आप उसमें चंदन, केसर इत्यादि चीजें भी डालते हैं, लेकिन कोई भी शुभ दिन होता है तो घर पे स्वास्तिक अवश्य बनाए। जैसे कि मैंने जन्माष्टमी पे बनाया, मैं Ekadashi पे बनाऊंगी, फिर कृष्ण जी की छठी पे भी बनाऊंगी मैं, ठीक है ना, फिर राधाष्टमी पे भी बनाऊंगी मैं, ठीक है, गणेश चतुर्थी पे बनाऊंगी। तो हर मतलब जो हमारा जो स्वास्तिक बना है ना वो चार्ज होता रहता है। स्वास्तिक सही तरीके से बनाइए। बहुत सारे लोग जब स्वास्तिक बनाते हैं तो स्वास्तिक को काट देते हैं, ऐसा स्वास्तिक नहीं बनाना। उसके तत्पश्चात आपको पूजा अर्चना वंदना करनी है और पूजा अर्चना वंदना करने से सबसे पहले मैं हमेशा बोलती हूँ कि सबसे पहले आप लोगों को लड्डू गोपाल को, अगर लड्डू गोपाल है घर पे तो लड्डू गोपाल को स्नान वगैरह कराना है। लड्डू गोपाल को कोशिश कीजिए कि पंचामृत से स्नान कराया जाए। वो पंचामृत भर के रख लीजिए और वो पंचामृत का पान आप Ekadashi पे कर सकते हैं, ठीक है ना। उसके तत्पश्चात लड्डू गोपाल को पीले रंग के कपड़े पहनाइए। पीले ना हो तो किसी भी रंग के कपड़े पहना सकते हैं, बट पीले रंग के कपड़ों को प्रधानता देनी चाहिए। उसके तत्पश्चात क्या करना है, उसके तत्पश्चात आपको ये करना है कि आपको संकल्प लेना है। एक लोटा लीजिए, लोटे में जल भरिए, जल के और संकल्प ले लीजिए, सुपारी ले लीजिए, एक या दो का सिक्का ले लीजिए, थोड़े से फूल ले लीजिए, संकल्प ले लीजिए कि आ, श्री विष्णु श्री विष्णु श्री विष्णु जो आपका नाम है, जो आपका गोत्र है, जिस स्थान पे आप निवास कर रहे हो, ये नहीं कि जिस स्थान से आप हो, बेसिकली मैं दिल्ली से हूँ या फिर वृंदावन से हूँ तो मैं वो संकल्प नहीं लेती। मैं संकल्प में क्या लेती हूँ, मैं पुणे में इस समय पे रह रही हूँ और जैसा भी व्रत कर रहे हो, निर्जला रख रहे हो, निराहार रख रहे हो, 48 घंटे का भी व्रत अगर आप रख रहे हो तो 48 घंटे के व्रत का संकल्प लीजिए। 10 तारीख को व्रत रख रहे हो तो Ekadashi के व्रत का संकल्प लीजिए। महाद्वादशी का व्रत रख रहे हो तो महाद्वादशी के व्रत का संकल्प लेना है, इस बात का आपको ध्यान देना है, ठीक है। संकल्प लेने के बाद आपको पूजा अर्चना वंदना जैसे भी आप करते हो, जो उनसे भी आप आरती वगैरह गाते हो, वो आरती वगैरह गानी है। और आरती वगैरह गाने से पहले Ekadashi के व्रत की कथा अवश्य पढ़नी चाहिए, सही है ना। Aja Ekadashi के व्रत की आपको कथा श्रवण करना है। जो लोग व्रत भी नहीं करते हैं वो लोग केवल और केवल पूजा कर कर भी Ekadashi का कुछ फल तो कलेक्ट कर सकते हैं, उनको कुछ फल की प्राप्ति तो हो जाएगी अगर वो केवल और केवल पूजा ही कर लेंगे। उसके बाद तुलसी माता पे जाइए। तुलसी माता पे Ekadashi वाले दिन जल चढ़ता है। ये बहुत बड़ा मिथ फैला दिया कि तुलसी पे जल नहीं चढ़ता, नहीं चलता, ये केवल एक मिथ है। तुलसी माता पर Ekadashi वाले दिन जल को चढ़ाया जाता है, लेकिन तुलसी को तोड़ा नहीं जाता।
Ekadashi पे तुलसी की परिक्रमा करने पे पृथ्वी परिक्रमा का फल आपको प्राप्त होता है। तो Ekadashi वाले दिन तुलसी की 11 या 21 परिक्रमा आपको अवश्य और अवश्य करनी होती है। Ekadashi की जड़ की मिट्टी अपने मस्तक पर अवश्य और अवश्य जलानी होती है। उसके बाद Ekadashi मैया को जल अर्पित कीजिए, सूर्य भगवान को जल अर्पित कीजिए और उसके बाद पूरे दिन किसी की निंदा चुगली इत्यादि नहीं करनी है, ठीक है। अगर बहुत लोग पूछे दीदी चाय पी सकते हैं, भैया मैं चाय पीती हूँ, अगर आप इस्कॉन टेंपल से नहीं जुड़े तो आप चाय पी सकते हैं। वृंदावन में सभी लोग पीते हैं, मैं तो पीती हूँ। उसके बाद पूरे दिन सोना नहीं है। Ekadashi वाले दिन या फिर किसी भी व्रत में दोपहर को सोने की मनाही होती है। बड़े सारे लोग को देते थे कपड़े धो सकते हैं, भाई पहले जो कपड़े धुलते थे वो हाथ से धुलते थे और उसमें बहुत सारा समय और शारीरिक श्रम भी जाता था, इसलिए पहले के जमाने में कपड़े धोने की मनाही होती है। अब तो वॉशिंग मशीन में घर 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 करना होता है तो डेफिनेटली आप वॉशिंग मशीन, लेकिन कोई भी काम करो वो भगवान को समर्पित करते हुए करना होता है। पूरे दिन मुख पे एक ही नाम होना चाहिए, ओम नमो भगवते वासुदेवाय। ये महामंत्र है, मंत्रों का भी मंत्र है ओम नमो भगवते वासुदेवाय। ये ऐसा मंत्र है जिसकी प्राप्ति से ध्रुव ने भगवान को प्राप्त किया। इस मंत्र के प्रताप से नारद मुनि जो कि दासी पुत्र थे, नारद मुनि बने, ब्रह्मा जी के पुत्र बन के प्रकट हुए, ठीक है ना, मानस पुत्र बन के। फिर प्रहलाद जी ने भगवान को प्राप्त किया, कयाधु ने भगवान, कयाधु ने प्रहलाद जी को प्राप्त किया। तो ये जो मंत्र है ना, ये महामंत्र है। इस महामंत्र का जाप आप अवश्य कीजिए, या फिर हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे का पूरे दिन जाप कीजिए। उसके तत्पश्चात फिर शाम की पूजा की बारी आती है। शाम की पूजा में एक दीप दान आप तुलसी पे अवश्य कीजिए। घर के मुख्य द्वार पे दो दीप अवश्य जलाइए। अखंड ज्योत अगर जल रही है तो अच्छी बात है, नहीं जल रही तो अखंड ज्योत जला दीजिए, क्योंकि भादों का महीना जो होता है वो बहुत ज्यादा पुण्यदायी होता है। भादों के महीने में श्री कृष्ण जन्माष्टमी आई, भादों के महीने में बलराम जयंती आई, भादों के महीने में राधाष्टमी आएगी, भगवान भादों के महीने में भी बावन द्वादशी भी आती है, क्योंकि बावन जी का भी प्रादुर्भाव वो भादों में ही हुआ था, जो कि बहुत ज्यादा शुभ संकेतों के साथ आती है। बावन जो भादों का महीना होता है वो संपूर्णतः भगवान श्री कृष्ण जी को समर्पित होता है, इसलिए इस दिन इस महीने बहुत सारे उत्सव आते हैं। उत्सव का महीना अगर मैं ये कह सकती हूँ तो कहा ना जाए। उसके बाद आपको शाम की पूजा अर्चना वंदना करनी है, और शाम की अगर आप फलाहार लेते हो तो सूर्यास्त से पहले आपको फलाहार लेना है। अब बात आती है कि व्रत का पारायण कैसे करें। उसके लिए भी मैंने पंचांग से देख के सब कुछ नोट किया है कि व्रत का पारायण आपको कैसे करना है। देखिए, जो लोग 10 तारीख को व्रत करेंगे, जो लोग 10 तारीख को व्रत करेंगे, वो लोग जो व्रत का पारायण, जो लोग 10 तारीख को व्रत करेंगे वो अपने व्रत का पारायण सुबह छह बज के चार मिनट से लेकर 10 बजे, मतलब 6 से लेकर 10 बजे के बीच में आपको व्रत का पारायण करना है 11 तारीख को, ठीक है। और जो लोग 11 तारीख को व्रत करेंगे वो लोग व्रत का पारायण 12 तारीख को करेंगे और सेम टाइम में, अर्थात छह बज के चार मिनट से 6 से लेकर 10 बजे के बीच में आप व्रत का पारण कर सकते हो। और जो लोग 10 और 11 तारीख को दोनों दिन व्रत करने वाले हैं वो लोग दो, वो लोग भी व्रत का जो पारण है वो 12 तारीख को 6 बजे से लेकर 10 बजे तक के बीच में कभी भी कर सकते हैं।
अब जो लोग 11 तारीख को व्रत रखेंगे वो दसवीं तिथि का नियम का जो पालन करेंगे वो 10 तारीख को करेंगे। जो लोग 10 तारीख को व्रत करेंगे वो लोग दसवीं तिथि के नियम का पालन 9 तारीख को करेंगे। जो दिन दोनों दिन व्रत रख रहे हैं वो दसवीं तिथि के व्रत का पालन 9 तारीख को करेंगे, दोनों दिन जो दिन व्रत रख रहे हैं। अगर देखो मेरी बेटी दूध पीती है और मैं फिर भी कोशिश करूंगी कि मैं दोनों दिन व्रत रखूं, मेरी अभी छोटी बेटी है और ब्रेस्ट फीडिंग करती है, दोनों दिन व्रत रखूं, ठीक है। अगर मेरी तरफ से अगर आप कहो कि दीदी हम दोनों दिन व्रत नहीं रख सकते, कोई एक दिन बताओ 10 या 11, तो मैं आप लोगों को बोलूंगी कि एकादशी का व्रत तो आप लोग हर बार ही करते हो, इस बार महाद्वादशी का व्रत करो, जिसका व्रत रखने से, जिसको व्रत रखने से आपको 1000 एकादशी का व्रत रखने का फल प्राप्त होता है। तो आशा करती हूँ आपको ये वीडियो संपूर्णतः समझ में आ गई होगी। सारे डाउट इसमें मैंने आपके क्लियर कर दिए हैं। अगर आपके कोई भी क्वेश्चन हो तो आप मेरी इंस्टाग्राम आईडी डॉक्टर आशु दीदी पे जाइए, वहां पे प्रश्न लिख दीजिए, मैं जल्दी दूसरी वीडियो बनाने की कोशिश करूंगी। और आज ही वीडियो आएगी कृष्ण जी की छठी कब है। राधे राधे, हरे कृष्णा, Hari Bol.